सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 27 जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है विज्ञान विषय से। और इसमें जिस पाठ को हम समझ रहे हैं वह है सजीव एवं उनका परिवेश। और इस पाठ के अंतर्गत आज जिस टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे वह है जीवों की विशेषताएं, जो कि हमने पिछली वर्कशीट में भी थोड़ा बहुत इसके बारे में जाना था। तो चलिए आज हम गतिविधियों के द्वारा इनके बारे में कुछ और जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। क्या हमें सभी सजीवों में हमेशा निश्चित रूप से सजीवों के लक्षण दिखाई देते हैं? हम सभी जानते हैं कि सजीवों को भोजन की आवश्यकता होती है। उनमें श्वसन यानी सांस लेना, उत्सर्जन यानी भोजन का बाहर निकलना, उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया करना, प्रजनन, गति एवं वृद्धि तथा मृत्यु होती है। तो आइए अब करके देखते हैं उपरोक्त अंकित सजीवों की विशेषताएं क्या हमें हमेशा दिखाई देती हैं। इस पर समझ बनाने के लिए नीचे दी गई दो गतिविधियां करते हैं। तो पहले गतिविधि नंबर एक, आवश्यक सामग्री बीज। अब वो बीज कुछ भी हो सकते हैं जैसे राजमा, चना, मूंग, गेहूं इत्यादि। गतिविधि के चरण यानी कैसे हमें करनी है वो गतिविधि। पहला चरण है कि उपरोक्त दिए गए बीजों के ना होने पर जो भी बीज आपके रसोई घर में है उन्हें ही ले लीजिए। फिर दूसरा प्रश्न है कि सजीवों की विशेषताओं को ध्यान में रखते हुए इन बीजों का अवलोकन करिए। तो फिर आपको देखने को मिलेगा अवलोकन करने पे क्या मिला। प्रश्न उठता है कि अवलोकन के बाद बीजों को आप किस वर्ग में रखेंगे, सजीव या फिर निर्जीव, और क्यों? तो देखिए मेरी तरह आप भी अवलोकन के बाद बीजों को निर्जीव की श्रेणी में रखेंगे, क्योंकि हर जीव को भोजन की आवश्यकता होती है और भोजन के बिना वह निर्जीव ही होता है। जब वह निर्जीव होता है तो उसमें सजीवों वाली कोई विशेषता नहीं होती। जैसे आपके घर में आपने देखा होगा राजमा है या मूंग है, ये तो कितने कितने महीनों दुकानों में पड़े रहते हैं। क्या इनमें वृद्धि होती है, क्या गति होती है या प्रजनन होके ये और ज़्यादा हो जाते हैं? नहीं होता। तो इसलिए हम इन्हें ऐसे में निर्जीवों की श्रेणी में रखते हैं क्योंकि इन्हें कोई भोजन तो मिलता ही नहीं है। फिर गतिविधि नंबर दो, आवश्यक सामग्री, बीज, राजमा, चना, मूंग, गेहूं इत्यादि। गतिविधि के चरण। उपरोक्त दिए गए बीजों के ना होने पर जो भी बीज आपके रसोई घर में हैं उन्हें ले लीजिए और एक रात के लिए पानी में भिगो कर रखिए। तो अब ध्यान रखिएगा, दूसरी गतिविधि में हमने क्या किया कि जो भी बीज आपके घर में है उसको एक रात पानी में भिगो कर रखना है। फिर दूसरा चरण है कि बीजों में से पानी को निकालने के बाद उसे सूती कपड़े में लपेटकर दो दिन के लिए रख दीजिए। अब प्रश्न क्या उठेगा कि बीजों पर से सूती कपड़े को हटाने के बाद आपने क्या अवलोकन किया? और दूसरा प्रश्न है कि अवलोकन के बाद बीजों को किस वर्ग में रखेंगे, सजीव या फिर निर्जीव, और क्यों? तो देखिए, मेरी तरह आप भी जब देखेंगे सूती कपड़े को हटाकर तो उनमें से अंकुरण हो रहा होगा, यानी बीजों का अंकुरण हो रहा होगा। कुछ छोटी सी उसमें डंडी सी जैसे व्हाइट कलर की चीज उसमें से निकल रही होगी। तो अवलोकन के बाद बीजों को सजीव वर्ग में हम लोग रखेंगे, क्योंकि भोजन यानी कि जो पानी है उनके लिए तो पानी ही भोजन है। मिलने के कारण वह बीज सजीव हो गए और उनमें सजीवों वाली विशेषता आ गई और उनमें अंकुरण होने लगा। फिर इसके बाद कुछ प्रश्न, रिक्त स्थान भरिए। जमीन पर उगने वाले पौधों को क्या कहते हैं? स्थलीय पौधे कहते हैं। क्या कहते हैं? स्थलीय पौधे कहते हैं। जैसे जमीन पर रहने वाले जीवों को हमने जाना था ना, स्थलीय जीव कहते हैं, ऐसे ही जमीन पर उगने वाले पौधों को स्थलीय पौधे कहते हैं। और पानी में उगने वाले पौधों को क्या कहते हैं? जलीय पौधे। जलीय पौधे उन्हें हम कहते हैं। फिर तीसरा है कि भिन्न परिवेश में रहने के लिए योग्य बनना क्या कहलाता है? अनुकूलन कहलाता है। क्योंकि जब हम किसी अलग परिवेश में रहते हैं और उसके योग्य बनने की कोशिश करते हैं तो हम इस प्रक्रिया को अनुकूलन कहते हैं। और फिर चौथा है कि सभी सजीव क्या करते हैं? प्रजनन करते हैं। कुछ अंडे देते हैं, कुछ बच्चे देते हैं और कुछ बीज उत्पन्न करते हैं। तो इस तरह सभी सजीव प्रजनन करते हैं। और फिर एक बहुत ही मजेदार प्रश्न कि समूह में से विषम यानी अलग को चुनें, अपने उत्तर का कारण भी बताएं। तो देखिए, अब कारण मैं आपको बोल के बता दूंगा कि जैसे इसमें है मेज, बिल्ली, कुर्सी और पेन। इसमें से कौन विषम है? वो है बिल्ली, क्योंकि बाकी सारी चीजें निर्जीव हैं और बिल्ली सजीव है। फिर है ऊंट, शेर, बाघ और सियार। तो इसमें ऊंट अलग है क्योंकि शेर, बाघ और सियार कैसे हैं? मांसाहारी हैं, और जबकि ऊंट जो होता है वो शाकाहारी होता है। फिर आम, सेब, अंगूर और कैक्टस, बाकी तीनों तो फल हैं लेकिन कैक्टस एक पौधा है।
मछली, मुर्गी, कुत्ता और सुअर। देखिए जो मुर्गी, कुत्ता और सुअर हैं ये क्या हैं? ये स्थलीय जीव हैं, जबकि मछली जलीय जीव है। और इसी तरह से कमल, गुलाब, सूरजमुखी, चमेली, ये तीनों तो क्या हैं? स्थलीय पौधे हैं, जबकि कमल एक जलीय पौधा है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह आसानी से वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ऑनलाइन ही सही पढ़ते जरूर रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस को हराना है ना, तो मास्क जरूर पहन के रखिए, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।